Hello friends, welcome to our channel. I am Prem Kumar और यहाँ पे हम लोग सड़सठवां BPSC Mains के लिए जो है प्लान लेकर आए हैं और इसमें एक तरह का स्ट्रेटजी भी फॉर्मुलेट करेंगे। तो यहाँ पे यहाँ पे देखिए ये सड़सठवां BPSC Mains का जो है शेड्यूल जारी हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला बात, जिनका प्री हो गया है वो तो मेंस में लगे हुए हैं, अगर जिनका नहीं हुआ हो उनको हताश होने की ज़रूरत नहीं है। 68th BPSC का फॉर्म फिलअप हो रहा है, आप लोग फॉर्म भर दें और पोस्ट अभी इंक्रीज होगी उनमें, तो आप लोग अच्छे से उसमें प्री वाले में लग जाएँ अड़सठवां में। अगर जिनका हो गया है वो आ जाएँ इस सेक्शन में, और ये दोनों के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा अड़सठवां BPSC Mains के लिए भी। तो यहाँ पे देखिए एक शेड्यूल बनाया गया है, only one month is left. यहाँ देखिए आपको केवल तीस दिन है। ये मैं आज वीडियो अट्ठाईस नवंबर को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और यहाँ पे देखिए शेड्यूल में आपका twenty nine, thirty and thirty one दिसंबर को एग्जाम ये मतलब कि प्रस्तावित है। तो यहाँ पे देखिएगा, छोड़ दो या फोड़ दो, तो अब आपके पास यही बस नारा बचा है। तो करो या मरो नहीं, छोड़ दो या फोड़ दो, मतलब कि आप या तो प्री मेंस को छोड़ दीजिए और प्री में लग जाइए, या तो उसको फोड़ दीजिए। ये मैं, मैं आशा करता हूँ कि आप लोग ये मेंस के लिए पहले से प्रिपेयर होंगे, सीरियस होंगे। तो अभी तो बस लास्ट स्ट्रेटजी है कि आप लोग रिवीजन कैसे करेंगे और आपको कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो, बस उसके लिए मैं आया हूँ। और देखिए मेरे कुछ एक्सपीरियंस है और मिस्टेक है, उससे आप कुछ लर्न कर सकते हैं। तो मैं अपने बारे में एक इंट्रो शॉर्ट बता दूँ। I have appeared in sixty six BPSC mains with civil engineering optional and यहाँ पे सेवन सिक्सटी सेवन BPSC में भी मैंने प्री क्वालिफाई किया है। और ये मेरा एक तरह से प्लान है और आप लोगों को मैं अपना प्लान ही प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो जो फर्स्ट बार मेंस दे रहे हो तो फर्स्ट टाइमर, तो वो इसको अच्छे तरह से फॉलो कर सकते हैं। और हमारे चैनल पे ये सड़सठवां BPSC Mains का जो टॉपिक वाइज एक एनालिसिस है, मेटा एनालिसिस डाला गया है और उसको आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए हम लोग ये लेकर आए हैं कि इसमें क्या प्लान होना चाहिए, कैसा रूटीन होगा आपका, ये तीस दिन में आप कैसे इसको टैकल करेंगे। It's a very difficult task. ये मेंस एक तरह का समझिए कि बहुत ही बड़ा ये हर्डल है, क्योंकि यही सबसे ज़्यादा नंबर का होता है। तो इंटरव्यू तो बस पर्सनालिटी चेक होता है। तो इसमें देखिए हम लोग शेड्यूल जो BPSC का ऑफिशियल साइट पे है, तो 29 दिसंबर को क्या है, तो ये GS-1 है और सेकंड शिफ्ट में GS-2 है। तो देखिए फर्स्ट शिफ्ट साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक दोपहर तक है और दूसरा शिफ्ट फिर दो बजे से पाँच बजे तक है। तो देखिए यहाँ साढ़े बारह से आप दो के बीच में डेढ़ घंटा आपके पास टाइम है, तो आप उसमें अपना लंच या नाश्ता जो भी करना है वो कर सकते हैं। और ये केवल जो 29 जो दिसंबर है, first day of examination mains examination, इसी दिन ये दोनों पेपर को रख दिया गया है, GS-1 and 2। देखिए पहले ये छियासठवां में जो है पहले हिंदी होता था और GS-1 होता था, GS-2 next दिन होता था और ऑप्शनल किसी और दिन। बट इसमें जो है यहाँ देखिए मैंने लिखा हुआ है ये हेक्टिक है 29 दिसंबर। तो क्यों? तो क्योंकि यहाँ पे दोनों पेपर ये आपको बैलेंस करना इट्स वेरी डिफिकल्ट. तो चलिए यहाँ पे थर्टी दिसंबर को यह हिंदी है, ये जस्ट क्वालिफाइंग होता है दोस्तों, और यह पहला ही शिफ्ट में है। और फिर नेक्स्ट डे थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ये साढ़े नौ से साढ़े बारह, ये डेट याद रखना है कि केवल फर्स्ट दिन ये आपको GS-2 है, अदरवाइज सब पहला शिफ्ट में है। और अपना सब्जेक्ट आपका लास्ट दिसंबर को है, ये साल का लास्ट ख़त्म होगा तो आपका ये मेंस भी ख़त्म होगा। तो देखिए और फर्स्ट जनवरी के नया साल की शुरुआत होगी, तो हैप्पी न्यू ईयर ये एडवांस में मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ। तो आप लोग अब मुझे भी विश कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में, and feel free ask to any query in the comment box. और if you are new to my channel please subscribe the channel and it's my humble request please share this video among your friends. और आप जो हैं चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे ऑप्शन को मैंने ये जो थर्टी फर्स्ट दिसंबर उसको गेम चेंजर लिखा है, क्यों लिखा है इसको आगे आने वाले ये मतलब कि थोड़ा देर के बाद आप लोग को ये समझ में आएगा। और थर्टी को कैजुअल लिखा था क्योंकि हिंदी है आपको जस्ट क्वालिफाइंग है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। बट हिंदी जो इंग्लिश मीडियम से हैं उनके लिए एक ये चैलेंज बन जाता है, तो उनके लिए भी आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे हम लोग डिस्कस करते हैं कि ये है क्या यहाँ पे। तो देखिए ये वन मंथ का प्लान ये हम लोग लेकर आए हैं। ट्वेंटी एट नवंबर से अगर देखा जाए तो ट्वेंटी एट दिसंबर, तो देखिए ट्वेंटी नाइन को आपका एग्जाम ही है। तो ये बहुत ही मतलब कि एक मेरे लिए भी चैलेंजिंग था कि एक मंथ में कितना ये अच्छा से आपको बता दिया जाए। तो चलिए लेट्स स्टार्ट कि क्या करना है आपको थर्टी डेज़ का ये स्ट्रेटजी और प्लान में। मेनली हम लोग यहाँ प्लान और रूटीन डिस्कस करेंगे। स्ट्रेटजी वाला वीडियो अलग से डाला गया, इसमें भी थोड़ा सा इंक्लूड करेंगे, बट वो थोड़ा सा शॉर्ट होगा। देखिए तो सबसे पहला चीज़ कि लोग जो है आंसर राइटिंग पे ये कंफ्यूज रहते हैं कि आंसर राइटिंग करना है कि नहीं। देखिए अब आपके पास ज़्यादा टाइम बचा नहीं है, तो मेरा तो मतलब ये सजेशन हुआ कि आंसर बिल्डिंग करिए। देखिए there is a lot of difference between answer writing and answer building. तो क्या डिफरेंस है तो अभी मैं बताऊंगा। और देखिए यहाँ पे एक्टिव रिकॉल का एक टेक्निक लगा के ये आंसर बिल्डिंग किया जाता है। तो जैसे मान लीजिए कि आपको आंसर राइटिंग लिखना है, तो मान लीजिए आपको मैंने रशिया यूक्रेन ये टॉपिक दे दिया और आपको पता भी है आप रशिया यूक्रेन पर पूरा लिखे जा रहे हैं, बट यहाँ पर आपको एक चीज़ समझना है कि आपका टाइम तो जा रहा है, उतना टाइम और कुछ और चीज़ छूटा हुआ है आपका, तो उसको कवर कर सकते हैं। क्योंकि लास्ट टाइम ये आपको यही मेन काम आता है। रिकॉल करके देख लीजिए कि क्या चीज़ें आपको याद आ रही हैं, क्या आप भूल पा रहे हैं, और उसको फॉर्मेटलेटिंग करिए। जैसे पॉइंट पॉइंट लिख लीजिए, उसमें क्या लिखिएगा ये सोचकर आप उसको वहाँ तक छोड़ सकते हैं। और अगर आपका तैयारी हो चुका हो, अगर आप एक नेक्स्ट स्टेज पे हो या पहले बार दे चुके हो दो बार तीन बार, तो आप लोग इसको मतलब कि आंसर राइटिंग को कंटिन्यू करेंगे अच्छे से। और ये लोग भी करेंगे बट ये थोड़ा कम करेंगे जो फर्स्ट टाइमर है। तो देखिए ये यहाँ पे स्ट्रेटजी में हम लोग सबसे पहले प्लान पे आने से पहले थोड़ा सा हम लोग स्ट्रेटजी देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो ये स्ट्रेटजी में आप लोगों को क्या देखना है, तो देखिए सबसे पहला चीज़ है कि आपको टेस्ट लगाना है या नहीं लगाना है, तो इस चीज़ पे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको टेस्ट लगाना है। तो कैसे लगाना है, किसी कोचिंग का लिए हो तो आई थिंक बहुत लोग ले लिए हों, या अभी रिजल्ट आया तो बहुत लोग नहीं भी लिए होंगे, तो टेलीग्राम पे भी चल रहा है या आप लोग ऑनलाइन भी ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए सबसे मेन थिंग है, आप ये आंसर इवेल्युएशन अगर टीचर कर रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं भी कर रहे हैं तो आप केवल आंसर राइटिंग करिए और खुद से सिर्फ सेल्फ इवेल्युएट करने का प्रयास करिए। बीपीएससी में आपको बहुत सारा ये थीम आपको पता रहता है, या कोई दो आपके फ्रेंड दो बार या दो बार तीन बार ये मेंस दिए हों उनसे भी आप इवेल्युएशन करा सकते हैं, तो ये चीज़ कर सकते हैं। या कोई कोचिंग का आप लिए हो तो वहाँ पे ये बेटर रहेगा। और देखिए ये रिकॉल वाला मैंने बात यहाँ पे डिस्कस कर दिया। तो ये आंसर राइटिंग मतलब कि पूरा पेज लिखने से अच्छा है कि आप पॉइंट लिखें और उसको याद करने का प्रयास करें कि याद आ रहा है कि नहीं, एक्टिव रिकॉल हो पा रहा है या नहीं।
तो चलिए इतना ये Strategy और ये मैंने आपको डिस्कस कर दिया। ये एक तरह से समझिए कि आपको आईना दिखाने का काम कर रहा है कि आपको आगे बढ़ना कैसे है। तो नेक्स्ट में हम लोग चलते हैं कि ये देखिए सबसे पहला चीज़ जो टॉपिक है मैंने बोला एक अलग से वीडियो है, उसको मैं कमेंट बॉक्स में पिन अप कर दूंगा, उसका लिंक या आप लोगों को आई बटन में मिल जाएगा, तो उसको जरूर देखिएगा। और I have clear six exams उसका भी एक वीडियो आप लोग उसको भी देख सकते हैं। चलिए यहाँ पे ये जो थर्टी डेज का प्लान है तो इसमें देखिए मैंने फोर ये पार्ट में कैटेगराइज करने का प्रयास किया है। तो ये जो फोर्थ नंबर का पार्ट है हिंदी, ये क्वालिफाइंग है, इसका बात हो गया था, बट ये इंग्लिश मीडियम वाले के लिए इट्स चैलेंजिंग टास्क। तो ये इसमें देखिए ये प्रीवियस ईयर देखिएगा तो आपको पता चलेगा संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण और जो भी चीज़ें हैं ये संधि विशेष समास या जो भी ऐसे, ये सब चीज़ को एक बार आप प्रीवियस ईयर दो तीन साल का देख लीजिएगा, आपको आइडिया लग जाएगा, उसी से आपका ये क्वालिफाइंग हो सकते हैं। बट इसमें भी बहुत लोग को ये मतलब कि हो सकता है प्रॉब्लम, तो आप लोग एज पर योर कंफर्ट ये आप लोग Strategy और प्लान ये करेंगे। ये मैंने अपने लिए फॉर्मुलेट किया है, अगर आपको सूट करता हो तो ले सकते हैं, अदरवाइज आप लोग ये पेपर पे खुद से बनाने का प्रयास करेंगे आप अपने अनुसार चेंज करके। तो देखिए ये हिंदी का काम हो गया। अब बचा हम लोग के पास तीन पिलर, तो ये तीन पिलर में GS-1, GS-2 और ऑप्शनल। तो देखिए ये GS-1 और GS-2 के बारे में हम लोग डिस्कस करने से पहले ऑप्शनल पे बात कर लेते हैं, क्योंकि ऑप्शनल ये छोटा टॉपिक पड़ेगा। तो देखिए ऑप्शनल में सबसे पहले आप जिस बुक से पढ़े हो या किसी कोचिंग नोट से पढ़े हो उसको आपको पढ़ना ही पढ़ना है, बार बार रिवाइज करना है। और पी वाई क्यू जो है उसको आपको अच्छे से ये मतलब कि बार बार रिवाइज करना है, ताकि आपको पता चले कि क्या क्वेश्चन रिपीटेड हो रहा है कि नहीं। तो बीपीएससी में बहुत क्वेश्चन रिपीटेड होता है, ये मैंने भी देखा है, आप लोगों को भी पता होगा। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं, मेटा एनालिसिस कर सकते हैं। देखिए ऑप्शनल एक गेम चेंजर है। क्यों गेम चेंजर है तो आपको मैं बताता हूँ। देखिए छः बारह में से छः क्वेश्चन लिखना रहता है। आई थिंक ज़्यादा ये ऑप्शनल का यही होता है। ये इंजीनियरिंग वाले ऑप्शनल में कुछ और आता है। मेरा सिविल इंजीनियरिंग ऑप्शनल है, ये मैं बता दूं, ये इसमें आप लोग उन्नीस क्वेश्चन में से आपको लिखना रहता है, तो बहुत ज़्यादा इसमें इस क्वेश्चन का सिलेक्शन ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए ह्यूमैनिटी वाले सब्जेक्ट में जैसे हिस्ट्री हुआ, ज्योग्राफी हुआ, ये सब जो है उनमें ये क्वेश्चन का पैटर्न होता है और बहुत सारे क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं। आंसर राइटिंग का सबसे ज़्यादा ये ज़रूरत ह्यूमैनिटी में पड़ता है, मैथ साइंस में तो प्रैक्टिस का ज़्यादा ये काम पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए ये अगर किसी का इंजीनियरिंग सब्जेक्ट हो, जैसे साइंस ये अब अदर में ले सकते हैं, जैसे English literature, Hindi literature, Maithili साहित्य, तो वो लोग आंसर राइटिंग ज़्यादा करेंगे, चीज़ों को रिकॉल करने का क्वेश्चन और प्रैक्टिस करेंगे। यहाँ पे इंजीनियरिंग वाले में क्वेश्चन प्रैक्टिस सबसे, क्वेश्चन सिलेक्शन और प्रैक्टिस और एक्यूरेसी सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अगर कोई सिविल इंजीनियरिंग ऑप्शनल से हो तो हमारे चैनल पे ये उनका वीडियो है, आप लोग देख सकते हैं Strategy के बारे में। देखिए ये यहाँ पे आपको आंसर राइटिंग का रोल मतलब कि थ्योरी में ज़्यादा आता है, ये इंजीनियरिंग वाले में मैं बता रहा हूँ। ये हर सब्जेक्ट का मैं ऑप्शनल के बारे में यहाँ डिस्कस नहीं कर सकता हूँ, तो आप लोग ये आप लोग अपने अकॉर्डिंग मतलब कि पता ही होगा आप लोगों को। तो आर थ्री एक फार्मूला है, ये रिवीजन रिवीजन एंड रिवीजन, इसको करिए। P three practice practice and practice, ये साइंस और इंजीनियरिंग वाले में लगेगा। और आर थ्री ह्यूमैनिटी और ये आपको इन अदर्स वाले में लग जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आंसर राइटिंग करते रहना है आपको। देखिए तो यहाँ पे पी वाई क्यू और ये सब हो गया। देखिए ऑप्शनल सबसे मेन चीज़ है कि सबसे ज़्यादा डेप्थ एनालिसिस मांगता है, क्योंकि ये जो है एक तरह का आपका एक्सपर्टीज है इसमें। तो आप इसमें जो है आप रैंक इंप्रूव भी कर सकते हैं ये आप ऑप्शनल में। तो इस यही जो है ऑप्शनल आपको मतलब कि जैसे कि आप एस डी एम बनेंगे या आर डी ओ बनेंगे या बी डी ओ, तो यही डिसाइड करेगा, क्योंकि GS-1 2 थोड़ा सा मतलब कि एक तरह से सभी के लिए जनरल ही है, बट यहाँ पे ये डिसाइडिंग फैक्टर हो जाता है। तो देखिए मैंने भी क्या मिस्टेक किया था कि मेरा इंजीनियरिंग में ये न्यूमेरिकल बहुत सारा मिस्टेक हुआ था, प्रैक्टिस ज़्यादा नहीं किया था, तो मेरे मार्क्स अच्छे नहीं आ पाए थे, तो ये मैं कुछ मार्क्स से इंटरव्यू बाहर हो गया था। तो इस चीज़ को आपको रेक्टिफाई करना होगा। तो मेरा ये मिस्टेक से आप लोग सीख सकते हैं कि आप लोग अपना कोई एक्सपीरियंस हो तो कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। तो ये ऑप्शनल का बात यहीं तक रहा। और अब हम लोग ये टेन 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 ये प्लान देखेंगे, ये क्या है ten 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 twenty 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 नहीं टेन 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 बेन टेन है। तो चलिए इसको देखने से पहले हम लोग GS-1 और GS-2 के बारे में थोड़ा सा एनालिसिस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए GS-1 एंड GS-2 के बारे में आइएगा। तो देखिए ये पंद्रह क्वेश्चन आता है GS-1 में, ये आठ ही बनाना रहता है, ये हर साल का ये ट्रैक है। और GS-2 में आठ बनाना रहता है बारह में से। तो इसमें क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है आपको पास ऑप्शन कम होता है, तो इस पार्ट को आप लोग थोड़ा अच्छे से करिएगा। ये इसमें ज़्यादा थीम्स वाला टॉपिक्स होता है रिपीटेड, और यहाँ पे जो है क्वेश्चन ही रिपीट होता है बार बार अल्टरनेट करके। तो इसको हम लोग देखते हैं। देखिए section one, section two, section three, ये तीन पार्ट में हमने ये GS-1 को डिवाइड किया है। यहाँ पे देखिएगा सेक्शन वन में ये जिस बुक से पढ़े हो जिस नोट से उसको रिवाइज करना है बार बार आपको, और पी वाई को देख लेना है। इसमें क्वेश्चन फिक्स होता है। तो जैसे कि मान लीजिए पिछले बार आया था आपको संथाल रिविलियन, बिरसा मुंडा, या ये दोनों आया था, तो इस बार सब स्वामी सहजानंद पूछा जाएगा। और जैसे पिछला बार आया था पटना कलाम, तो इस बार जो है मौर्य आ सकता है, और या उसमें से एक उसके अलावा आप देख लीजिए मौर्य के अलावा पाला। तो इस टाइप का आप लोग क्वेश्चन ये वेरीफाई कर सकते हैं कि क्या पूछेगा। तो हिस्ट्री का ये प्रिडिक्टेबल रहता है बीपीएससी का, बट क्वेश्चन का थोड़ा सा ये मतलब कि पैटर्न या आस्किंग ये जो टेक्निक है वो चेंज हो सकता है, बट ये इंपॉर्टेंट होता है। छियासठवां में देखिए ये चंपारण सत्याग्रह आया था, तो इस बार आपको क्विट इंडिया मूवमेंट, ये भारत छोड़ो आंदोलन, या आपको सविनय अवज्ञा आंदोलन या असहयोग आंदोलन, इसमें से कोई जरूर आएगा पक्का, या आपको रिवोल्ट ऑफ ये 1857। तो इतना सब टॉपिक अगर तैयार कर लेते हैं हिस्ट्री का आपका काम निकल जाएगा। कल्चर का छः में से तीन ही लिखना रहता है, तो पर्सनालिटी वाला अगर तैयार कर ले तो अच्छी बात है, नहीं भी करते हैं तो काम चल जाएगा। वेस्टर्न एजुकेशन भी इस बार इंपॉर्टेंट है। तो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक का लिस्ट हम लोगों ने डाल दिया है, उसको स्ट्रेटजी सिलेबस वाला वीडियो आपको देख, देखना है, तो इससे काम हो जाएगा। यहाँ पे हम लोग जल्दी फास्ट ये प्लान देखेंगे, ये स्ट्रेटजी में ज़्यादा नहीं चलेंगे। तो चलिए यहाँ पे GS-2 में ये सेक्शन टू में आइएगा, तो आईआर और करंट वाला जो टॉपिक है इसमें नोट्स जो भी बनाए हो आप, ये या विजन आईएएस का मेंस 365 का नोट्स बहुत लोग फॉलो करते हैं, तो इससे भी आपका काम चल जाएगा।
और भी किसी कोचिंग का अगर पढ़े हो तो वहाँ से भी फॉलो कर सकते हैं। ये किसी कोचिंग का ये मैं ये नहीं कर रहा हूँ, बस अगर ये यूपीएससी वाले ज़्यादा इसको फॉलो करते हैं तो ये देख सकते हैं, या आप आस्था या किसी और का भी लिए हो तो वहाँ से आपका काम चल जाएगा। बट आपको ये टॉपिक्स वेरीफाई करना होगा तो उस वीडियो को देखिएगा। देखिए इसमें पाँच में से तीन क्वेश्चन लिखना रहता है। आई थिंक इसमें भी आपके पास ऑप्शन है, दो क्वेश्चन छोड़ सकते हैं, इसमें तो तीन छोड़ सकते हैं हिस्ट्री वाले में। तो इसमें देखिए मेन चीज़ है कि I R at current का कोई ये सिलेबस एग्जैक्ट डिफाइन नहीं है, बस ये बहुत ही वास्ट टॉपिक हो जाता है। तो इसमें अगर आप देखिएगा तो इसका इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है, क्योंकि जैसे यहाँ पे शॉर्ट नोट्स का बहुत ही मतलब कि आपको एक कारगर इंपॉर्टेंट ये रोल मिलेगा देखने को। देखिए तो ये सिक्सटी सिक्स में क्या आया था, तो एक आया था हरित भारत संकल्प ऐप के बारे में पूछ लिया था। तो देखिए ये ऐप के बारे में किसी को पता भी नहीं था उतना अच्छा से कैसे लिख पाएंगे। एक आया था इंडिया यूरोपियन, तो वो भी बहुत पुराना था, तो वो भी टफ क्वेश्चन था। और एक आया था हरित भारत रोजगार योजना, सॉरी ये आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना। तो ये वाला जो टॉपिक है ना, आत्मनिर्भर भारत योजना रोजगार योजना, ये थोड़ा सा मतलब कि डीपली क्वेश्चन था। लोग जो है आत्मनिर्भर भारत योजना पढ़े थे और ये रोजगार पूछ लिया था। इसमें मैंने भी थोड़ा सा जानता था, बट इसमें टॉपिक ही नहीं था, मतलब कि ये कंटेंट ही नहीं था कि इतना ज़्यादा लिखा जाए। थर्टी एट मार्क्स का क्वेश्चन आता है, तो आपको पता है थ्री हंड्रेड मार्क्स का एक पेपर है, ये वन हंड्रेड फोर्टीन, ये वन हंड्रेड फोर्टीन और ये सेवेंटी टू का होता है। अभी हम लोग डीआई पे आते हैं। इससे पहले आप लोग I R N current का कुछ टॉपिक देख लीजिए, जैसे हम लोगों ने उस वीडियो में डिस्कस किया है, G twenty, I two E two, ये Russia Ukraine Sri Lanka economic crisis, इस टाइप का आप लोग वीडियो, ये, ये कास्ट बेस्ड सेंसस, ये इस टाइप का जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको आप लोग देख लीजिएगा और इसको तैयार करिएगा। इस पर आंसर राइटिंग मॉडल आंसर बनाने का प्रयास करिएगा। हमारे चैनल पर आपको इस सब टॉपिक का ये वीडियो मिल जाएगा। I R N current हम लोगों ने बहुत अच्छे से डिस्कस किया है, और साइंस एंड टेक का भी बहुत सारा topic, nano technology, biotechnology, five G technology, ये सब टाइप का आपको स्पेस टेक्नोलॉजी, बहुत सारी चीज़ हम लोग कवर किए हैं, तो उसको आप लोग जरूर देखिएगा जाकर, ये I R और ये साइंस एंड टेक। और ये हिस्ट्री के लिए आप लोग पी वाई क्यू से भी मदद ले सकते हैं, या कोई भी स्टैटिक पोर्शन है मैक्सिमम लोग कवर कर लेते हैं अपने बुक से, तो ये कर सकते हैं। और जहाँ तक रहा डी आई और स्टेटिक्स का बात, तो ये आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैक्सिमम लगाएंगे और खुद से बनाने का प्रयास करके तब आंसर देखेंगे। और अगर किसी कोचिंग का टेस्ट ले रहे हो तो ये और भी अच्छा है आपके लिए, अदरवाइज आपके एल के झा का बुक प्रैक्टिस की हो या कर सकते हैं अगर आपका वीक है तो। यहाँ पे दो तीन टाइप का क्वेश्चन आता है, जैसे कि bar bar graph, line graph, pie chart का क्वेश्चन। तो ये देखिए पाई चार्ट वाला क्वेश्चन भी इजी रहता है, ये सब आप लोग देख सकते हैं। ये प्रीवियस ईयर का जरूर एनालिसिस करिएगा, अगर चाहिए उसे वीडियो तो आप लोग कमेंट बताइएगा, हम लोग डिस्कस कर देंगे। और बार ग्राफ का भी ऐसे वाला जो रहता है, जैसे इतना पॉपुलेशन इस साल में है, इतना इस साल में है, तो इसका बताना है, ये सब टाइप का पाई चार्ट इस टाइप का रहता है। इसमें इतना ग्राम फूड का है, इतना ये क्लॉथ का है, एक्सपेरिमेंट एक्सपेंडिचर, इस टाइप का क्वेश्चन आता है, तो ये सब देख लीजिएगा आप लोग। तो ये बहत्तर नंबर का क्वेश्चन आता है दोस्तों, चार में से दो ही बनाना आता है। तो यहाँ पे अच्छा क्वेश्चन सिलेक्शन रहता है करना आपको, क्योंकि इसमें डाटा मिक्सिंग का भी कभी-कभी ये देखने को होता है प्रॉब्लम, तो अच्छे से क्वेश्चन सिलेक्शन करिएगा, अदरवाइज इससे आपको देखिए यहाँ पे मैंने बोला ऑप्शनल, ये आपको रैंक में इंप्रूवमेंट आएगा और डीआई भी उसी तरह का है, आपको क्या पोस्ट मिलेगा यही दोनों डिसाइड करते हैं। तो चलिए ये बहत्तर में बहत्तर भी स्कोर आप लोग कर सकते हैं। मैंने तो सही बनाया था, आरटीआई का मेरा कॉपी आएगा तो हम लोग इस चैनल पे लेकर आएंगे, उसको एनालिसिस करेंगे आप लोग के लिए और भी मतलब कि कारगर होगा। ये 67वां BPSC Mains से पहले ही आ सकता है। मैंने आरटीआई एक महीना पहले ही डाला था, ये डेढ़ मंथ हो गया, अभी तक आया नहीं है, बट मैंने आरटीआई का फर्स्ट अपील भी कर दिया है, तो आई थिंक ये आ जाएगा फर्स्ट अपील से। तो आएगा तो हम लोग उसको वीडियो में ज़रूर डालेंगे। और ये जो है आप लोग 68वां BPSC के लिए मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है, अगर उसके लिए भी प्री के लिए भी ये डाला गया है, अगर कोई तैयारी कर रहे हो तो उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं। ये स्ट्रेटजी वाला वीडियो यूपीएससी के लिए भी डाला गया है 2023 और फोर ट्वेंटी फोर के लिए। देखिए GS-1 का हम लोगों ने देख लिया, ये फर्स्ट वाला हिस्ट्री एंड कल्चर फिक्स क्वेश्चंस है ऑलमोस्ट, ये पीवाईक्यू देख लीजिएगा। आईआर का topic vision I S mains three sixty five या जो भी हमारे चैनल पे कराया गया टॉपिक्स या आप लोगों ने तैयार किया हो तो उसको देख लेना है, मॉडल आंसर तैयार करना है आपको। और ये डीआई में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूरा अच्छे से लगाना है, एक्यूरेसी का ध्यान रखना है इसमें और स्टेप वाइज भी ध्यान रखना है, तो अच्छे मार्क्स मिलेंगे। ऑप्शनल का हम लोगों ने बात कर लिया, अपने अपना बुक्स नोट्स जो भी है उसको फॉलो करना है, टेस्ट दे रहे हो तो टेस्ट देना है और आंसर राइटिंग के जगह पर आंसर बिल्डिंग ज़्यादा करना है, टाइम कम है। और अभी हम लोग प्लान डिस्कस करेंगे, जस्ट ये 1 मिनट में नहीं लगेगा, ये हम लोग पहुंचते हैं। तो देखिए यहाँ पे GS-2 में अगर आइएगा तो जिस बुक से पढ़े हो या जिस नोट से उसको आपको बार बार रिवाइज करना है। R three formula, R three revision revision and revision लगाना है। यहाँ पे देखिए ज़्यादा थीम क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट हो रहा था सेक्शन 1 में, जैसे हिस्ट्री में, तो यहाँ पे थीम रिपीट होता है। जैसे पॉलिटी में देखिएगा तो पीवाईक्यू आप लगाइएगा तो पता चलेगा 4 में से 3 क्वेश्चन बनाना रहता है। इसमें क्वेश्चन का ऑप्शन कम है तो आपको थोड़ा अच्छा से कवर करना पड़ेगा। देखिएगा तो जैसे फंडामेंटल राइट, ये जुडिशियल रिव्यू, एक्टिविज्म, और आप देखिएगा डीपीएसपी, ये governor, president, federalism, coalition government और कास्ट इन पॉलिटिक्स, ये सब टॉपिक जो है बार बार ये रिपीट यही सब होते हैं, यही सब टॉपिक ही हैं। तो ये इसका आप लोग ब्रॉड नॉलेज रखिएगा, सारे टॉपिक का एक नोट्स बना लीजिएगा। तो देखिए जैसे 66 में आपको पूछा था ये फेडरलिज्म से रिलेटेड, तो इस बार हमको लगता है कि कास्ट पॉलिटिक्स से पूछा जा सकता है, और ये फंडामेंटल राइट डीपीएसपी से पिछले बार नहीं आया तो इस बार पूछा जा सकता है। तो ये सब आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे इसका टॉपिक भी पूरा डिस्कस किया हुआ है, उसको आप लोग देख सकते हैं। देखिए सेक्शन 2 में आइएगा तो इकोनॉमी एंड ज्योग्राफी, तो ज्योग्राफी वाले पे कमी मतलब कि वेटेज है, बट इसमें जैसे पॉपुलेशन वाला टॉपिक, डेमोग्राफी, डिविडेंड, ये सब पूछ लेते हैं। तो ये आप लोग पीवाईक्यू जरूर देखिएगा। और जो है आपको थोड़ा सा ये देखिए इकोनॉमी का जो है सर्वे वाला जो भी स्कीम चल रहा है, जो भी कोई मतलब कि नया डाटा अपडेट है तो सबको आपको पढ़ना होगा, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है। जैसे कि आया था सात निश्चय योजना 2, और आपको डेमोग्राफिक डिविडेंड से क्वेश्चन आया तो उसमें स्कीम बताना था गवर्नमेंट का, बिहार गवर्नमेंट के रिस्पेक्ट में मेक इन इंडिया आया था। तो ये सब क्वेश्चन आप लोग छः सातवां का आप लोग आई थिंक ये किए होंगे एनालिसिस। अगर आप लोग को ऐसा वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट बताइएगा, क्वेश्चन एनालिसिस तो हम लोग कर देंगे। तो चलिए यहाँ पे आप लोग देख लिए इकोनॉमी में आप लोग को टॉपिक जैसे पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, ये आप देख सकते हैं, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, एमएसएमई, ये सब टॉपिक आप लोग देखिएगा। ग्रीन ये अभी न्यूज़ में जो चल रहा था ये इकोनॉमी से रिलेटेड, ये सब आप लोग ज़रूर अच्छे से कवर करेंगे। सेक्शन थ्री में आइएगा तो साइंस एंड टेक वाले टॉपिक में ये आप लोग देख सकते हैं कि ज़्यादा करंट वेस्ट क्वेश्चन होता है, तो इसमें भी थीम रिपीट होता है। Vision mains I S three sixty five का आप लोग अगर देखना चाहिए तो देख सकते हैं, या पी वाई क्यू लगा लीजिएगा। जैसे कि न्यूज़ में है फाइव जी तो पूछा जा सकता है, बायोटेक्नोलॉजी बार बार रिपीट होता है, फ्लड एंड ड्रॉट भी बार बार रिपीट होता है, इसको आप लोग को एकदम रट जाना है समझिए। तो मेंस में आपको चीज़ें याद होगी तभी आप प्रोड्यूस कर पाइएगा, उतना कम टाइम में आपको लिखना है, तो इस चीज़ को आपको केयर करना पड़ेगा। तो चलिए मेरा सजेशन होगा कि इसको आप लोग बार बार रिवीजन करें, ये जो भी क्वेश्चन है, और साइंस का जो भी रोल है वो एप्लीकेशन है उसको बार बार पूछते हैं। जैसे कि वेस्ट मैनेजमेंट में क्या एप्लीकेशन है, स्मार्ट सिटी में क्या एप्लीकेशन है, ये बायोटेक का क्या एप्लीकेशन है, एग्रीकल्चर में, हेल्थ में, इस टाइप का क्वेश्चन। जैसे कि अभी न्यूज़ में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चल रहा है, रोबोटिक्स चल रहा है, क्वांटम कंप्यूटिंग, थोड़ा थोड़ा सा देख सकते हैं, पूछा जा सकता है। जैसे कि कभी कभी क्वेश्चन आता है तो जैसे कि ऑर्गेनिक ये कार्बन न्यूट्रल फार्मिंग पूछ लिया ये सी डी पी ओ में शायद, तो या ए ओ में, तो देख सकते हैं उसका भी क्वेश्चन आप लोग को आइडिया लगेगा। तो जैसे कि पूछा भी अभी हाल ही में श्रीलंका इकोनॉमिक क्राइसिस, रशिया यूक्रेन, ये सब इंपॉर्टेंट है तो पूछेगा ही ना, तो ये सब आप लोग को देखना है। और कुछ और भी टॉपिक्स जो आप लोग एनालिसिस करके बनाए हो तो आप लोग जरूर देख लीजिएगा। तो यहाँ पे हम लोग का जो है मेन जो चीज़ें हैं वो हम लोग का डिस्कस हो गया कि कैसे आपको पढ़ना है, क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए और यहाँ पे क्या प्लान है, कितना तारीख को एग्जाम है या कैसे कैसे करना है। अब लास्ट में हम लोग देख लेते हैं थोड़ा सा कि ये चीज़ें आपको थर्टी डे में कैसे प्लान करना है, क्या रूटीन होना चाहिए। तो ये आपके पास बहुत सारा ऑप्शन है। देखिए पहला ऑप्शन हम लोग ये अगर ये एक्सप्लोर करते हैं तो टेन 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 का है कि दस दिन आप GS-1 पढ़ें, दस दिन जी एस टू पढ़ें, दस दिन ये ऑप्शनल पढ़ें, बट ये मेरे अकॉर्डिंग अच्छा प्लान नहीं है, तो ये आप लोग एडॉप्ट नहीं करेंगे। बट जिनको जो कंफर्ट लगे आप लोग अडॉप्ट कर सकते हैं। हम लोग हर तरह का पॉसिबिलिटी डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे। दूसरा नंबर का ये प्लान है कि GS-1 और जी एस टू दोनों को कंबाइनली आप लोग पंद्रह दिन तक पढ़ लें और ऑप्शनल को पंद्रह दिन तक पढ़ लें। बट ये भी आई थिंक ये फिजिबल उतना नहीं होगा, क्योंकि अगर पंद्रह दिन तक ये पढ़ते रहिएगा फिर पंद्रह दिन तक ये पढ़ेगा, बोर भी हो जाएगा और भूल भी जाइएगा। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट ये लास्ट वाला पॉसिबिलिटी है कि आप एवरी डे आपको ब्रेक करके पढ़ना है चीज़ें। तो मैं मॉर्निंग, ये नून का और, और आफ्टरनून समझिए, और ये इवनिंग और ये नाइट, चार पार्ट में इसको ये बांटा हूँ पर आपका डे को। तो आप लोग ऑलमोस्ट टेन आवर के आसपास पढ़ने का प्रयास करो, उससे ज़्यादा हो जाए तो और अच्छी बात है, बारह हो जाए तो, क्योंकि लास्ट मंथ है, अगर आप रिपोर्ट लगा देंगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, अदरवाइज फिर से आपको एक साल का प्रोसेस या अड़सठवां में आपको लगना पड़ेगा। तो ये आइदर यू ब्रेक इट और मेक इट, ये वाला आप कंसेप्ट लगे छोड़ दो या फोड़ दो। तो देखिए यहाँ पे आपको देखिए सबसे पहले मॉर्निंग में आप क्या पढ़ना चाहिएगा, तो choose as per your comfort. तो जी एस टू का मैंने टॉपिक लिया है क्योंकि इसमें साइंस एंड टेक है तो ज़्यादा चीज़ें कुछ इसमें इंटर रिलेट करने वाले, समझने वाले भी चीज़ें हैं, इकोनॉमी की चीज़ें हैं, इसमें डाटा भी कुछ है, तो सुबह में माइंड फ्रेश होता है तो याद भी कर सकते हैं। और ये इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट भी आई थिंक है, ज्योग्राफी भी है और पॉलिटी भी है, जिसमें कि बहुत सारा ये मतलब कि मेटा एनालिसिस करना पड़ता है आपको टॉपिक्स में, जैसे कि पॉलिटी में बहुत सारा क्वेश्चन जो है घुमा कर पूछता है, जैसे कि पार्लियामेंट जो सॉरी फंडामेंटल राइट एक हाथ से दिया गया है, एक दूसरे हाथ से छीन लिया गया है, तो इस सब टाइप का टॉपिक सुबह में थिंकिंग करिएगा तो थोड़ा सा माइंड फ्रेश रहता है, तो मतलब कि माइंड का कंसंट्रेशन हाई रहता है, तो ये सब कर सकते हैं। और ये टेन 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 का क्या रूल है कि आप लोग जैसे कि इक्वल वेटेज दे सकते हैं ये सुबह में। और यहाँ पे देखिए ये नून दोपहर में, जैसे मान लीजिए सुबह में दो घंटे इसको ये वन घंटा वन घंटा वन घंटा दे दिए, तीन घंटा इसका हो गया। और यहाँ पे देखिए ऑप्शनल में तीन घंटा दे दिए तो ये आपका छः घंटा निकल गया। तो ऑप्शनल ये पढ़ रहे हैं हम लोग GS-1 के बाद, क्यों तो क्योंकि रिफ्रेशमेंट हो जाएगा थोड़ा सा, क्योंकि जी एस टू भी ये ह्यूमैनिटी का सब्जेक्ट है, तो आप लोग का ऑप्शनल जैसे लिटरेचर, किसी का लिटरेचर हो, किसी का इंजीनियरिंग ऑप्शनल हो, मैथ्स ऑप्शनल हो, तो आप लोग का माइंड थोड़ा रिफ्रेश हो जाएगा। तो ये पूरा थर्टी दिन तक ये आपको यहीं फॉलो करना है। तो आप लोग कमेंट बताइएगा कौन कौन फॉलो कर रहे हैं इस ये प्लान को और किसको अच्छा लग रहा है, अपना फीडबैक आप लोग दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे ये आप लोग को पढ़ना है नून में, जैसे कि तीन घंटा मान लीजिए बारह बजे तक पढ़े, तीन बजे तक, फिर ये चार से आप लोग तीन चार घंटा इसको ले सकते हैं GS-1 को। तो चार घंटा मैं इसको देने का कोशिश कर रहा हूँ, तो यहाँ पे दस घंटा आपको यहीं हो गया, तीन घंटा ही दीजिए सॉरी, तो तीन घंटा में एक घंटा दे दीजिए आप ये हिस्ट्री वाले को, एक घंटा दीजिए आई आर को, और एक घंटा दीजिए डी आई को। डी आई का आप लोग को डेली नहीं भी प्रैक्टिस करें, जैसे कि अगर स्ट्रॉन्ग हो मैथ्स या मैथ्स बैकग्राउंड से हो तो आप लोग दो तीन दिन पे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, बट पी को जरूर प्रैक्टिस करिएगा। बिना प्रैक्टिस के क्वेश्चन मिस्टेक बहुत होता है। मैंने आर टी आई का बहुत सारा कॉपी देखा है जिसमें ये मिस्टेक कर जाते हैं ईजी क्वेश्चन में भी। तो ये हम लोग आर टी आई का कॉपी भी अपने चैनल पर लाएंगे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नेक्स्ट में आप लोग के लिए बहुत सारा चीज़ हम लोग यहाँ पर लाएंगे, तो देखिएगा। यहाँ पे एक घंटा आप लोग हिस्ट्री कल्चर ये रात में आप लोग याद करना इजी पड़ेगा, चीज़ें रिपीटेड है, पाल कला, मौर्य कला, ये अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, ये सब टॉपिक, पश्चात शिक्षा या जो भी हुआ। और आईआर का टॉपिक अगर आप लोग तैयार कर लिए हो तो ये अच्छी बात है, क्योंकि ये भी रिपीटेड है। रशिया यूक्रेन मान लीजिए बार बार पढ़ना है, ये आप जी ट्वेंटी बार बार पढ़ना है, तो ये सब टॉपिक देख लीजिएगा। तो इसको आप लोग रात में रिवाइज कर सकते हैं। और आप लोग को कोई एक्सचेंज भी करना हो तो आप लोग as per your comfort choose कर सकते हैं। और देखिए नाइट में कुछ आप एक घंटा के लिए मैं रखा हूँ, दस घंटे का अगर सोच के चल रहे हैं तो ये एक्टिव रिकॉल का क्वेश्चन रहेगा। ये जो भी चीज़ें दिन भर पढ़ें आपको रिकॉल करना है कि ये चीज़ें मुझे याद हो रही हैं या भूल रहा हूँ, क्योंकि ये एट लास्ट आपको एग्जामिनेशन हॉल में सारी चीज़ों प्रोड्यूस ही करना है। अगर आप प्रोड्यूस ही नहीं कर पाएंगे तो ये पढ़ने का क्या फ़ायदा। तो आप लोग लिमिटेड सोर्स रखेंगे, ये मेरे तरफ से ये सजेशन रहेगा, क्योंकि ये लास्ट टाइम में नोट्स ही फॉलो करें, चीज़ों को आप लोगों को लिखना है मेंस में। ये पीटी नहीं है कि आपको ऑप्शनल होगा तो दिख जाएगा, तो आप लोग कुछ गेस करके मार दीजिएगा, नहीं इसमें आपको खुद से ये रिकॉल करके लिखना है। तो ये चीज़ को प्रैक्टिस करिएगा, ट्रेनिंग करना ही पड़ेगा, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को प्लान कैसा लगा आप लोग ज़रूर कमेंट बताइएगा। और यहाँ पे देखिए हम लोग ये देख लेते हैं कि ये हम लोगों ने वीडियो डाल दिया है, आप लोग ज़रूर उसको देख लीजिएगा। तो यहाँ पे एक ओवरव्यू ले लीजिए, ये क्या क्या टॉपिक है, जैसे कि इस बार का इंपॉर्टेंट टॉपिक स्वामी सहजानंद, ये देखिए आप लोग देख लीजिएगा। ये तीन तरह का क्वेश्चन स्टेटिक मैंने बता दिया था। यहाँ पे देखिए ये, ये यूक्रेन, ये वाला, ये आपको current affairs का है, उस वीडियो को जरूर देखिएगा, बहुत ही फायदेमंद है, बहुत सारे लोगों ने देखा है। यहाँ पे पॉलिटी में देखिए फंडामेंटल डीपीएसपी ये सब, federalism, planning commission, poverty unemployment, ये इकोनॉमी का टॉपिक है। और यहाँ finance commission latest current affair में यहाँ देखिए जी एस थ्री में science and tech, renewable energy, health sector, five G, nanotech सब है। और यहाँ पे पी वाई क्यू का भी हम लोग एनालिसिस लाएंगे और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, इसमें हम रिक्वेस्ट दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा और जो है जो टॉपिक्स का एनालिसिस है उसको जरूर देखिएगा, वहाँ पे आपको बहुत सारा आइडिया मिलेगा। और ये आप लोग पी वाई क्यू को ज़रूर एनालिसिस करेंगे और हमारे चैनल पे जुड़े रहेंगे, stay tune with us. And इस वीडियो में इतना ही कहना चाहूँगा। और लास्ट में जाते जाते मैं आप लोगों को एक थोड़ा सा मोटिवेट कर देता हूँ कि लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती फ्रेंड। तो आप लोगों को अब्दुल कलाम का कोट पता ही होगा कि इंतज़ार करने वालों को उतना ही मिलता है फ्रेंड्स, इंतज़ार करने वालों को उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। तो फ्रेंड आपको कोशिश नहीं छोड़ना है, आपको अपना जो है ट्रैक पे एकदम मतलब कि ये स्प्रिंट लगाते रहना, मैराथन नहीं स्प्रिंट। तो ये एक मंथ का ही टाइम बचा है, तो मैराथन तो बहुत लंबा ये ड्यूरेशन का होता है, तो आपको ये स्प्रिंट करना है अच्छे से। तो मेरे तरफ से यही सजेशन होगा कि अच्छे से मेहनत करिए, ये आइदर you break it और क्रैक इट, ये वाला टॉपिक छोड़ दो या फोड़ दो का कंसेप्ट लगाइए और मेहनत से ये आप क्रैक करने का प्रयास करिए। तो बस इतना ही कहना चाहूँगा और मैं अपना वाणी को विराम देता हूँ। Thanks for watching, all the best and bye bye दोस्तों।